नमस्कार छात्रों छात्रों, आज मैं आपके लिए एक और नया टॉपिक लेकर आई हूँ, जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि हम जो है आजकल जो है पत्र लेखन का प्रचलन बहुत कम होता गया, जा रहा है, क्योंकि ये मोबाइल के कारण हाँ हम पत्र लिखना बंद कर दिया है, क्योंकि इसमें बात कर लेते हैं या व्हाट्सएप पर मैसेज लिख कर छोड़ देते हैं तो पत्र लेखन का प्रचलन बहुत कम होता जा रहा है। तो आइए जानते हैं हम पत्र, अनौपचारिक पत्र के बारे में कि कैसे लिखे जाते हैं और किसे कहते हैं। अनौपचारिक पत्र किसे कहते हैं? मीन आपको इंग्लिश में कहते हैं कि what is the informal letter in Hindi. तो इंग्लिश में Informal लेटर और Hindi में अनौपचारिक पत्र किसे कहते हैं? तो अनौपचारिक पत्र छात्रों उन व्यक्तियों को लिखे जाते हैं जिनसे पत्र लेखक का व्यक्तिगत या निजी संबंध होता है। मीन अपने रिलेटिव्स को, रिश्तेदारों को, उनका अपना हमारा संबंध होता है। अपने मित्रों, माता-पिता, अन्य संबंधियों आदि को लिखे गए पत्र अनौपचारिक पत्रों के अंतर्गत आते हैं। तो अनौपचारिक पत्र में आत्मीयता का भाव रहता है और व्यक्तिगत बातों का उल्लेख किया जाता है। इस तरह के पत्र लेखन में व्यक्तिगत सुख दुख का ब्यौरा एवं विवरण के साथ व्यक्तिगत संबंध को उल्लेख किया जाता है। मीन अपने रिलेशन के बारे में लिखा जाता है। मीन जहाँ पर हम अपने पारिवारिक समस्याओं को भी मीन सुख दुख को भी शेयर कर सकते हैं, उसे अनौपचारिक पत्र कहते हैं। ये पत्र उन लोगों को लिखा जाता है जिनसे हमारा जो व्यक्तिगत संबंध रहता है। अनौपचारिक पत्र अपने परिवार के लोगों को, जैसे माता-पिता, भाई-बहन, सगे संबंधियों और मित्रों को उनका हाल चाल पूछने, निमंत्रण देने और सूचना आदि देने के लिए लिखे जाते हैं। इन पत्रों में भाषा के प्रयोग में थोड़ी ढील की जा सकती है। मीन को आप अपनी भाषा में लिख सकते हैं, अपनी लैंग्वेज में। इन पत्रों में शब्दों की संख्या असीमित हो सकती है। मीन आप जितना लिखना चाहो उतना लिख सकते हैं। इसमें कोई वो नहीं होता है, पाबंदी नहीं होती है कि आप इतने शब्दों में आंसर दो, क्योंकि इन पत्रों में इधर उधर की बातों का भी समावेश होता है। अनौपचारिक पत्र में हम इधर उधर की बातें भी लिख सकते हैं।
Types of informal letter in अनौपचारिक पत्रों के क्या पर, कितने प्रकार होते हैं, आइए जानते हैं। एक होता है बधाई पत्र। अगर किसी को बधाई देनी है तो बधाई पत्र, शुभकामना पत्र, मीन किसी को शुभकामनाएँ देनी है, कंग्रेचुलेशन करना है तो उसके लिए हम पत्र, निमंत्रण पत्र जैसे शादी का न्योता, जन्मदिन का बुलावा, कुछ भी निमंत्रण पत्र उसको लिखना देना है तो हम पत्र लिख के दे सकते हैं। विशेष अवसरों पर लिखे गए पत्र, सांत्वना पत्र, किसी प्रकार की जानकारी के देने के लिए, कोई सलाह दे आदि देने के लिए, ये सारे पत्र अनौपचारिक पत्र के प्रकार हैं। अनौपचारिक पत्र का प्रारूप, तो एक पत्र यहाँ पर कैसे लिखा जाता है या उसका प्रारूप प्रारूप मैंने यहाँ पर बताया है कि पता सबसे पहले क्या होता है कि सबसे ऊपर बाईं ओर मीन लेफ्ट साइड जो पत्र लिख रहा है, भेजने वाले का नाम में लिख रहा है, उसका नाम और पता लिखा जाता है। जो पत्र लिख रहा है, प्रेक्षक कहते हैं उसको, तो कहाँ लेफ्ट साइड। दिनांक जिस दिन पत्र लिखा जा रहा है उस दिन की तारीख मीन डेट, जिस दिन हम पत्र लिखते हैं उस दिन की तारीख लिखनी है। पहले अपना नाम और पता लिखना है, फिर उसके बाद दिनांक लिखना है, फिर विषय मीन किसके लिए लिख रहे हैं। सिर्फ औपचारिक पत्रों में, अनौपचारिक पत्रों में विषय का प्रयोग नहीं किया जा सकता। तो संबोधन प्राप्त जिस व्यक्ति को पत्र लिखा जा रहा है के संबंध के अनुसार संबोधन का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि बड़ों के लिए पूजनीय, पूज्य, आदरणीय आदि के शब्दों का प्रयोग किया जाता है, मीन रिस्पेक्टेड वर्ड। और बच्चों छोटों के लिए प्रियवर, प्रिय, स्नेही और आदि का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि भाषा ही एक ऐसा हथियार है जिसके द्वारा हम किसी के दिल को भी जीत सकते हैं या किसी के दिल को हरा सकते हैं, है ना। अभिवादन, जिसको पत्र लिखा जा रहा है उसके साथ संबंध के अनुसार, जैसे कि सादर प्रणाम, चरण स्पर्श, नमस्ते, नमस्कार, मधुर प्यार आदि। मुख्य विषय, मुख्य विषय को मुख्यतः तीन अनुच्छेदों में विभाजित करना चाहिए। पहले अनुच्छेद की शुरुआत कुछ इस प्रकार होनी चाहिए। हम, मैं यहाँ कुशल हूँ या आशा करता हूँ कि आप भी वहाँ कुशल होंगे। दूसरे अनुच्छेद में जिसका कारण पत्र लिखा गया है, उस बात का उल्लेख किया जाता है। तीसरे अनुच्छेद में समाप्ति से पहले कुछ वाक्य अपने परिवार व संबंधियों की कुशलता के लिए लिखने चाहिए, जैसे कि मेरी तरफ़ से बड़ों को प्रणाम, छोटों को आशीर्वाद व प्यार आदि। समाप्ति में अंत में प्रेक्षक का संबंध जैसे आपका पुत्र, आपकी पुत्री, आपकी भतीजी, मीन कोई भी जैसे किस आपका रिलेशन में है उसको लिखना है, चाहे आप उसके पुत्र लगते हो या पुत्री लगते हो या कोई भतीजी। तो ऐसे लिखते हैं अनौपचारिक पत्र। तो एक पत्र मैंने यहाँ पर लिख कर बताया भी है। तो आइए जानते हैं कि चाचा को जन्मदिन के उपहार का धन्यवाद करने के लिए पत्र लिखें। तो आपको ये टॉपिक दिया जाता है कि चाचा जी को जन्मदिन के उपहार का धन्यवाद करने के लिए पत्र लिखना है। तो Chandrashekhar hospital, Summer Hill, Shimla, Himachal Pradesh और दिनांक जिस दिन आप पत्र लिखते हैं। फिर चरण स्पर्श चाचा जी। अब चाचा जी आपसे बड़े हैं तो आप बड़े हैं तो बड़ों के चरण स्पर्श किया जाता है। तो आगे क्या लिखना है कि मैं यहाँ पर कुशल मंगल हूँ और आशा करता हूँ या करती हूँ कि आप भी यहाँ वहाँ कुशल होंगे। आदरणीय चाचा जी, पिछले सप्ताह मेरे मेरा जन्मदिन था और मुझे वह पत्र प्राप्त हुआ जिसमें आपने ना आने का कारण बताया था कि मैं उस बात को लेकर बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हूँ। मैं आपके आने की उम्मीद लगाकर बैठा था या बैठी थी और आपने ना आकर सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। आपने उस पत्र के साथ मेरे जन्मदिन का उपहार भी भेजा था। हालाँकि कोई भी उपहार आपकी मौजूदगी से ज़्यादा शायद ही मुझे खुशी देता, लेकिन ये उपहार पाकर मैं बहुत ज़्यादा खुश और संतुष्ट महसूस कर रहा हूँ। चाचा जी, आप ये जानते हैं कि मैं समय का कितना अधिक पाबंद हूँ और इसलिए आपने ये घड़ी मुझे भेंट स्वरूप देकर मेरे इरादों को और भी ज़्यादा मजबूत किया है। आपकी ये घड़ी मुझे अनुशासन और समय के महत्व के बारे में सदैव बताती रहेगी। मैं ये घड़ी पाकर बहुत खुश हूँ और ये प्रार्थना करता हूँ कि मेरे अगले जन्मदिन पर आप भी मौजूद रहेंगे। चाचा जी, चाची जी को चरण स्पर्श कहिएगा और नेहा अभय को मेरा बहुत सारा स्नेह दीजिएगा। छुट्टियाँ होते ही मैं आप सभी से अवश्य ही मिलने आऊँगा। आपका आज्ञाकारी भतीजा। आप अपना नाम यहाँ पर लिख सकते हैं।
ठीक है, ये था अनौपचारिक पत्र कि कैसे लिखा जाता है।